हलो गाइस चलिए अब हम लोग चलते हैं कि आखिर में जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता था उस इलेक्ट्रिक चार्ज के पास अपना खुद की पुरपटी क्या है मैं आपको इस बात को याद दिलादू कि इसके पिछले वीडियो में आप लोग को मैं बताया था कि आखिर में इलेक्ट्रिक चार्ज जो और किसी भी बोडी में पाये जाने वाला मास के बीच में दोनों के बीच में क्या डिफरेंस थी मैंने आपको बताया था कि किसी भी body में जो क्या होती है वो उस body का या उस object का या उस substance का क्या होती है एक परकार की अपना खुद की fundamental properties होती है जिसे intrinsic property के नाम से जाना जाता है ठीक उसी परकार से charge भी किसी भी body पर हो सकता है चाहिए वो नेगडिल चार्ज होगा या के पास खुद का चार्ज है यानि कि उसके पास खुद का अपना fundamental या वैसिक प्रपटी है तो उस बैसिक प्रपटी का नाम जो पड़ता है intrinsic property परता है जो मैंने आपको बताया था यानि कि charge की बात करिए चाहे मास की बात करिए मास भी अपने मास भी मास जो होता है वो किसी बोडी पर हो जो होगा वह अपना खुद का fundamental प्रपटी जोगा जिसे intrinsic प्रपटी का रहा था था इंट्रेशिक प्रपटी प्रपटी होता है जो किसी भी सब्तांस के पास अपना खुद का प्रपटी होता है fundamental प्रपटी होता है उसे को intrinsic प्रपटी होता है फिर भी मैंने क्य विता तो उसके साहए था मास मास और ऊबजेक्ट मास और उसके साथ मैं चार्ज के बीच में डिफरेंट्स आप लोग को बताए था तो लेकिन हम लोग आप इस वीडियो में जानेंगे कि आखिर में जो एलेक्टिक चार्ज होती है वुकिसी भी बोडी का यह विश्वी सबसे पहले आखिन में इल्राइब चार्ज की सब सा और सब्सक्राइब जुर्ण होता है कि सब्सक्राइब нет बतायें था को अभी बोडि पर नेगेटिव चार्ज कैसे लता है पॉजितिव चार्ज कैसे होता है बड़ाइं बेखित। अगर उनुट्रल की उतना पोजेटिव जो आएंस होती है उतना नेगेटिव आएंस मतलब जितना होगा उतना तरह होगा यान कि पोट्रोंस का संख्या और लेक्ट्रोंस की संख्या पर्दाइब नीटरल बोला जाता है कि पॉझेटीव नीटरॉन को कैंसी करता है इक वल होने के कारान और इस तरह से टोटल चाइगा तो देखी आज ये बोडी क्या करता है बोरिव अबचेट अपने से ello Bretonn को सरन ह्ट करते है तो गिंग fingertal चार्ज हो गया जब किसी पर निर्टिव चार्ज आती है तो हम कहते हैं कि वोडि किया है वह इलेक्ट्रों को ग्रहां किया है अकσιब्ट किया है गें किया है जिसकी वेसे उस बोडि पर नेगेटिब चार्ज आ गया और जो बोड़ी एलेक्ट्रॉन्स को लॉस करता है रिवूब करता है खुद से उस बोड़ी पर पॉजिटिब चार्ज दोनों सेम होता है उसके पास जीरो कुलाम होता है तो इस आपको एक topic by topic करके आपको इसके बारे में जंकारी बिस्टेश दूगा ठीक है अब करके मतलब बस इतना समझेजिए कि कि किसी भी एक system में किसी भी system में मतलब इन काने का मतलब होता है कि आंक चार्ज किसी भी बोडिक बार हमेसा सिस्टर कि वाथ करिये सक्वेश्ट में शीठाम का लिखियए सिस्टर का मतलब होता है थिसी एक परकार की मालच इसलियस अब इसमें बहुत र Το घ्र-2 को अटिसे मीड़ Marcus तो इसके अंदर जो 2 कलम चार्ज, नेगेटिव 3 कलम चार्ज, प्लस 1 कलम चार्ज ये ज़े जितनी चार्ज है ना, आपि इसमे मतलब इसके पास हमेशा इस बोडी के अंदर मतलब इस सिस्टेम के अंदर चार्ज हमेशा lifes掉 रहेगा कार्य मुझार ने गुलाब नेट चार्ज ने होता है, ये हैं अलक चार्ज होता है, तो ये चाठ्ज जलो ही चार्ज इसका इनर्जिव एक रूप से दूस्री रूप में इसे कि फरकार से चार्ज का एलेक्ट्रॉन का, एक बोडिंग लुटिमें पहते हैं, स्कूkt nôm हे इसे बात को याद ढखेंगा, जिसके क्क कमतला होता है कि आपके वीडियो में देतूगा दीर सब्सक्राइब皮च चर्ज के बार देत игр का मतलब होता है किश फ्रक्षंव होती है fix का मतलब होता है कि चार्ज कभी भी करेंसा da को रूप में हो शकता है किसी भी Body पर हमेशा fix होगा और इंटेजर की रूप में होगा चाहिए तो-2 क्लाम होगा यह भी किलौक्ச कर देंस 2.5 नहीं होगा, that means मेरा कहने का मतलब है, कि अगर आप दोकान जाएगा, और दोकान जाकर आप कहिएगा कि मुझे आधा मारकर चाहिए, क्या possible है, नहीं, जब भी दोकान दार चाहिएगा, तो आपको एक मारकर, दो मारकर, तीन मारकर दे सकता है, देड़ मारकर नहीं दे सकत है, और हाई मारकर नहीं दे सकता है, क्योंकि यह possible नहीं है, ठीक उसी परकास से चार्ज हो है, चार्ज, वो हमेशा क्या होगा, किसी बोडी पर फिक्स होगा, that means वो देड़ आधा नहीं होता, फ्रक्शन को रूप में होता है, डिसिबल के फॉर्म में नहीं होता है, हमेशा का करें, एक बोडी पर जिरु चार्ज है, ठीक है, बहुत सारा चार्ज दीए, जैसे एक बोडी है, नीट्र बोडी, उस बोडी को पुजिटिवल चार्ज के, नेगटिवल चार्ज के, फिर पुजिटिवल चार्ज के, that means मिरे कहने का मतलगा है, कि अगर आप किसी भी एक बोडी को इलेक्टिवल चार्ज करते हैं, तो उस बोडी पर टोटल कितना चार्ज है, उसके लिए अब डारेक्ट जोड दीजिए, अलजेवरिक सम्स कर दीजिए, और उस पर टोटल जितना भी जो चार्ज आएगा, वह उस बोडी पर नेट चार्ज होगा, इसी अलेटिव नेचर, मतलब चार्ज को डारेक्ट जोडा जा सकता है, किसी बोडी पर होगा तो, देखिए, अगला आता पचमार कि चार्ज इस डिश्ट्रिबूटेर्ट मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक्स टूरेटर्ट इलेक्टिव चार्ज, इलेक्टिव सार्ट से रि मतलब चार्ज को डिश्ट्रिबूट भी किया जा सकता है, जब भी किसी बोडी को इलेक्टिकली चार्ज करते हैं, तो हमेसा बोडी दो इस तरह से चार्ज होगा, इस बात को ध्यारा किएगा, चाहे तो बोडी उनिफॉर्मली हो सकता है, या भी ननिफॉर्मली, उनिफॉ कि uniformly की रुप में किस तरह से चार्ज करेंगे कि किसी बोडी को तो खो़ता है कि आप बाट दी सकती और यह कितने रुप से मिलने दो रुप से बाट सकते किसी बोडी को spirit रहे चार्ज करेगा तूसं बोडी पर दो इतरह तरह से चार्ज हो सकता है चाहिए तो बोड़ी उनिफॉर्मिली चार्ज हो सकता है उनिफॉर्मिली चार्ज होगा और यह होता क्या इसके बारे में बताऊंगा बस आपको वेट करना है और इस यूटूब चैनल पर आपको बस ध्यांग देना और यह मेरे चैनल पर सब्सक्राइब और कॉमेंट्स करना न भूलना अगला आपका प्रपटी जाता है यह आता है कि प्रकार के इंत्रिसिक प्रपटी है मतला अपना खुद के फंडामेंटल परपटी जाय है तो जब यह फंडामेंटल परपटी जाय है तो यह सिर्प उसिछिग पास क्या होगी मैंटीूड होगा कोई डेरेक्शन नहीं उसके पास होगा तो यहाद अखना कि जिस फिज्जिकल पॉन्टिटी के पास अल्ली कुन हAD होती है इसक 사드 नहीं थीario is the 믿able Лख कि अधियर चार्ज में चार्ज Dare मैं दो तरह को दह चार्ज का मतलब होता है कि कोई भी बोड़ी अगर लक्त्रों को क्या करता है ऐह पर नंष्ट करता है और जब कोई पर चार्ज को राइधों को सब्सक्रtu. इस चाहाँ है बड़ेट्ली तो इसलिगतिर्ग करता है तो यह पर लुझत करता है तो व्युज़त आजिब सतंध मतलव होता है जैसें का मतलव होता है कि सब्सक्राइब होगो जा SP पॉजिटिव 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 पॉजि एक दुसरे के पास नहीं को करते क्यों है इसकी जानकारी आपको जरूर मिलेगा जैसे मेंklär काने चांग सकता हो पुजेटिव चार्ज हमें सा एलेक्टिव फिल्ट कर्ती है और उस तो उस फिल्ट के दुवारा उस इलेक्टिव चार्ज पर एक सोस्क्रमों सब्सक्राइब कोबता है तो यहां पर चा यहां पर पजिटीभ चार्ज यही पॉजिटीव चाप इसके द्वारा बनाएगा क्योंगी बाहर कि तरफ होगा इन्फिनाइट कि तरफ जाएगा अपने से आप जब इस लिखेगा तो यह बाहर कीक्तराइल करता है चाहिए कि इसको फॉर्स जॉस्टर को 50 करता है that means हमेशा positive charge एक दूसरी को रिपेल्स करेंगे और negative charge एक दूसरी को रिपेल्स करेंगे एक दूसरी को अट्रेक्शन इसलिए करते हैं क्योंकि positive charge और positive charge एक दूसरी को अट्राइड करते ही और इस condition में इसे कहा जाता है कि negative charge और positive charge एक प्रकार की attractive nature का होता है जिसे attractive electrostatic force भी कहा जाता है इसके बारे में भी आपको जल्दी पता चल जाएगा ठीक है चलिए अग्रा देखिए जैसे कि आपको वे फीड़ देखा दिया हूं क्या कि एक positive charge एक दूसरी के पास आने के लिए क्या करेंगा आना चाहेगा क्योंकि दूसरी के यहाँ पर एक force यह बिए इस एक पूसरी का पास आना चाहेगा इस एक ट्रक्टिव निचर के काते हैं यह तक को सीबल जब क्वाइब करके घर संके किया जाता तीन मेथडे किसी भी एक किसी भी वोडी को किसी भी बोडी को अप एलेक्टिकली चार्ज कर सकती हैं लेकिन उसके लिए आपको तीन चीज करना पड़ेगा यह को इस्तेमाल करते थे यह क्वेंड़ कर एक होता किया यह प्रिटिकली कम से को आपको भुए तो और आई स्थिभुटेड़ Mr. Incredible CMire अप्लोट्स करते रहोंगा में सारा का सारा मैं प्लेलिस्ट में जाकर जाकर दूंगा तो देखिए किसी इलेक्टिकल बोडी को मतलब इहां तो कि आप आप दुस्रे को फ्रिक्षिन करिएगा तो तो क्या होगी इना वो चार्ज हो जाता है इस बोडी के पास क्या होता है ना किस बोडी के पास इलेक्ट्रों साने कावजाया हूं यह लाता है समझ्हें हां he प्रचिब को क्या किया जाता है pleased मतलब इतना सपाल कि बंचेट कर दिया जाता है और जी चमरे टोलों की सब्सक्सकें पूपनी पर चला जाएगा और इस तहसे प्र लाकर लिया जाता है प्र उन्चार्ज बड़ी चार्ट हो जाता है अब यह सब के बारे आपको धीरे-दिरे पता चल रहेगा ठीक है देखेए अगराइस दसमा प्रुपटि जाता है कि फुटिटिटिबिटिश्टिक फिल्ड एरॉण डू एंट्व इंफिनाट और निग्रोडिश बोडी कि अगर कोई चार्ज POJETIUVLY दौरा जो पॉड्यूस करता है अपने चालो तरफ वो हमेशा एंपिनाइट की तरफ करेगा अपने से इंफिनाइट की तरफ मतला कि पॉडिटिव लिचार्ज के दवारा अपने तरफ कि अपने से बाहर की तरफ होती है मतलब वो हमिशा क्या होती है're infinite तो मतलब अपको मैं ऐगो फिल कलाना चाहता हूँ फिल कå मतलब धिहां से सुबणिगा है Mark के लिए ठंडडड़ की मौसम है ठंड़ी की मौसम में पुरा गर्म हो जाता है और आप वहाँ पर जाती है तो आपका बोडी क्या होती है पूरे ठंड होती है तो आपका बोडी क्या करना चाहता है हीट को अबजर्व करना चाहता है यानि कहने का मतलब है कि जो जो क्या होती है ज्यार समझेगा ज्यारा कुछ दम हाद है बस कहीं पर आंग जाल रहे हैं तो आखेर मोहां पर गय तो अपको क्या करेंगा लेकिन जो जो निकल रहा हो था जो निकलиков नेगेट जार से बाहर की ते मतलब आप घंड से कप रहें तो आप की पास नहीं नहीं या जाईगा का सिफने मतलब हीट को प्राप करने के लिए जब होगा तो लिए वाधर से मेरे तरफ आ रहा होगा तो जो बाहर से मेरे तरफ आरह होगा, तो बाहर से मैरे तरफ आता है वो नेगेटिव ठीक है चलिए अब हम लोग समझते हैं कि आखिर में। जाली इसके बारे में जानते तब तक देखेए कि आखिर में कुछार्ज क्राइब रहता है की कोस्टेंट ऑदलेगा नहीं और हमेशा कभी निरमान भी नहीं होगा और नहीं कभी खत्म होगा उसी को कंजब करते हैं कंजब का मतलब यहां पर देम यह समझ यह दा कि अगर कोई एक system है और उस System के अंदर बहुत उठार्ज रखा हुआ है जा उसी किस तरह से भी कर रहे है उसके अगर बलह सीस्टम लेए उस system ऑस system बहुत अलग बलक है उसज्ञण के बीच मी किसी तरह से मिल जानने के करान सारे बोड़ी पर अलग लग चार्ज आगी तो क्या उस बोड़ी के पास नया चार्ज बन गया क्या उस पूरे सिस्टम में पहले से ज्यादा चार्ज है क्या उस पूरे सिस्टम में पहले से कम चार्ज है तो ऐसा नहीं देखिए एक बोड़ी स इस दूसरी बोड़ी में चार्ज का कम बेसी तो हो सकता है, लेकिन याद रखना कि इस पूरे सिस्टम में कि चार्ज कभी भी जादा ना कभी कम हो सकता है, यह याद रखिये बात को, अदला बदली हो सकता है, कम बेसी हो सकता है एक बोड़ी के पास चार्ज, लेकिन पूरे स सिस्टम में टोटल चार्ज कभी भी नहीं बदल सकता है इसी को कंजर्वेशन आफ चार्ज के नाम से जहा जाता है आपको फिल होगा एक एक जामपल के साथ अब इस तनहाई में क्या है रूम में एक परकार की मैंने अलग अलग परकार की चार्ज रखा हूं जो कि एक सिस्टम करने डेकर मानिश फ्रेंगे परकार के चलो इसको फेड दिया गया तो फेड दने के बाद यह कुछ इस तरह से बन गें इस चार बुरी यह था इसके पास मानिएं चलो 5 कलाम प्रसमा गया इसके पास प्रस्टूड कलाम आगा अब इसके पास minus 3 कलाम आग यह तो आप लोग को यह बताना है कि अखिन में इसके पास कितना कलाम होगा इस जो लोगए के पास अजção सता इंदर यह का लोगी को बढेंत क्याइब होगा है इस System स्कुनां निया चाहिए जरोगा इस सिस्टम में 10 च के बराबार होगा तो यह किता है तो तेखिए कि थैंस को क्या करेंगा माइन स3 कुलांब प्लास 6 smart फ्लास 2 कुलाम कर दॉवर नो हम जाए उसको रिखना त्षिस смотреть ट्चहर्ण उसके बाद माइनस3 कुलाम इसके बत क्याना एक लिखना है इसको लिवाज़ है तो आखिर मिष्य किसना चार्ज होगा ताकि इस इस सिस्ट्म की टोडल चार्ज के बावार हो ताब यहां से निकाल सकते हैं देखें माइश में आठ हो जाएगा टोल कि टाल जबा आखें पूरा का उप पूरा कर ताकि के इस सिस्टम ड्रठीक चार्ज पक्षार्ज के बुराबर हो SH क्यों इलेक्ट्रिक चार्ज के मतलब होता है कि एक सिस्टम में में तना हाई में एक लोग और इंवमिल शाय से होगा अलग-अलग बोड़ी पर चार्ज ठोस franc लेकिन एक सिस्टम के अंदर चार्ज हमें साथ कुवह क्या रहेगा इकवाल रागटाटमस कोस्टेंट रहेगा या इससे भी आप समझ सकते हैं जैसे इस तरह से प्रदें दखिये इस तरह से लिए आप एक माल लिजिये यहां परिए अपने क्या लगे एक ग्लास ले लिए जैसे में ग्यास के ये लिए है कुछ को तोक्र फेगा और या मہने ग्यास का ये क्लासू आठेड़े छेमाल रुक्तर तेटेवर jeसरजिए सिले स्लीग olmसमी घखें यह? पार ये पनी अथै। अपनाय कि सिले नाज में सक्याफ़ पर या तो इस पर पाच इल्टोन इस पर चला गया तो जो जो ऑब्जेक्ट क्या दरता है इसको मार्फ पार्च कब्च रहा है माइन सब्सक्राइब इसको और यह सकुन होगा और पार्च इलेक्ट्रोंट्स दिया मतलब पूजिटिवी चार्ज पाल उत्या देगा ना इसपर पर रहिए प्लसफ फॉडप साइब और यह उसको फाले कि आएगा पॉजटिफक पर दोनों बोडी तोटल चार्ट हितना निकालिए गा तो पुप फाइब कुलाम और इस कंटिर सब कोड़ाँ सहोगी जिडिरु कुलाम होगा यानि कहने का मतलब है एक system में अगर बात की ज़ए दोनों में लाता है जो system बनेगा ये दोनों जो system में total charge पहले 0 कुलाम था और अब भी 0 कुलाम है यानि कहने मुझे एक चार्ज बोडी फायल क्या होगा एक बोडी से दुस्री बोडी में ट्रांसफर तो हो सकता बस उसी दोनों बोडी से बनने वला सिस्टम के अंदर टोटल चार्ज हमेशा जीर होगा और इसी को बोला जाता है क्या तो अगर आपको वीडियो पसंद आता ह है तो अप्लाइक करिए सब्सक्राब करें कॉमेंट्स करिए और से करना ना भूलना ठीक है